Hello everyone, welcome back to my channel and welcome to preview and prediction of Queen of Tears episode number 6. तो गाइस डे बाय डे ये ड्रामा और इंटरेस्टिंग होते जा रहा है और सैड होते जा रहा है, but more than becoming interesting ये ड्रामा सैड नोट पे जा रहा है। मतलब एपिसोड नंबर फिफ्थ में जब हमें पता चलता है कि हेइन के कैंसर का फिलहाल कोई ट्रीटमेंट नहीं है, वो पॉइंट में लिटरली I was shattered. दो हमें इस चीज़ का आइडिया था because उसके डॉक्टर ने उसे ऑलरेडी बोल दिया था कि उसका ट्रीटमेंट अभी नहीं होगा। उसके अलावा एक और सीन ने लिटरली हमारे हार्ट को टच किया है, वो है ये वाला, जब उसके आंटी को पता चलता है कि उसे कैंसर है, जिस तरह से वो रिएक्ट करती है, जिस तरीके से उसे समझ नहीं आता है कि उसे कैसे रिएक्ट करना चाहिए, वो उसके सामने स्ट्रांग बनती है बट पीछे पीछे उसे काफी दुख होता है, वो एकदम परेशान हो जाती है उसकी सिचुएशन देख के। तो ये सारे सीन इतने रियल थे ना गाइस के सैडनेस की कोई हद ही नहीं थी इस एपिसोड में। टू the point मुझे इतना सैड लग रहा था कि मैं सोच रही थी कि ये एपिसोड के बाद मैं ड्रामा क्विट करने वाली हूँ, बट मैं ऐसा नहीं कर सकती because kim soo hyun और किम जी वॉन एक ही ड्रामे में बार बार नहीं मिलने वाला है। तो खैर ये सारे सैड सीन्स के अलावा एक आध सीन ऐसा भी था जिसने हमें थोड़ी खुशियाँ दी है, वो था एपिसोड नंबर फिफ्थ का एंड। यस गाइस, फाइनली ह्योनवू और हेइन आर बैक टुगेदर। उन लोग का रिलेशन जो था वो रिस्टोर हो चुका है। इस सीन में मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी कि ह्योनवू ने क्लियरली हेइन को बोल दिया कि उसने अपनी मैरिज के लाइफ में काफी स्ट्रगल किया और काफी रोया, और ये कन्फ्रंटेशन के बाद जो अर्नेस्ट किस थी it was amazing. But guys ये अमेजिंग किस देखने के बाद भी हमें इतना अच्छा फील नहीं हो रहा है because through out episode जो हमें ट्रॉमा मिला है, जो सैडनेस मिली है, उसका कोई कंपैरिजन ही नहीं है और ये सैडनेस यहाँ खत्म नहीं हो रही है। प्रीव्यू के हिसाब से मुझे लग रहा है कि नेक्स्ट एपिसोड भी सैड ही होगा। तो इनफ विद प्रीवियस एपिसोड की बातें और टॉप ग्लिम्स, now शुरू करते हैं हम एपिसोड नंबर सिक्स का प्रीव्यू स्पॉइलर एंड प्रेडिक्शन। तो प्रीव्यू स्टार्ट करने से पहले डिस्क्लेमर, नेक्स्ट एपिसोड भी एपिसोड नंबर सिक्स भी सैड ही होने वाला है, तो do not expect much happiness. Now शुरू करते हैं। जैसे कि हमें अच्छे से पता है एपिसोड नंबर फिफ्थ एंड हुआ था विद अ कन्फ्रंटेशन और रिस्टोरेशन ऑफ their relationship, और अब फाइनली ह्योनवू और हेइन एक दूसरे के ऊपर इमोशनली रिलाई करने के लिए रेडी हो चुके हैं। तो ये दिन काफी एक्साइटमेंट और हैप्पीनेस के साथ खत्म होगा हेइन और ह्योनवू के लिए because they are finally back together. और तो और फिलहाल वो लोग जिस जगह पे हैं जर्मनी में, वो उन लोग के लिए काफी स्पेशल है, मतलब वो लोग के हनीमून की प्लेस है, बहुत ही स्पेशल मेमोरीज दोनों शेयर करते हैं। तो इस दिन के बाद भी ह्योनवू और हेइन साउथ कोरिया रिटर्न नहीं जाएंगे और वो लोग कुछ टाइम जर्मनी में ही स्पेंड करेंगे। और ह्योनवू और हेइन ऑफकोर्स अच्छे अच्छे मोमेंट्स पर्सनल वे में भी शेयर करेंगे, और तो और दोनों ही कुछ प्लेसेस को विजिट करेंगे और जगहों को रीविजिट करेंगे जहां पर वो लोग पहले भी जा चुके हैं। इसके अलावा हम देखेंगे ह्योनवू बीइंग अ बेस्ट हस्बैंड, वो अपनी वाइफ के लिए चर्च में बैठ के प्रे करेगा ताकि वो जल्द से जल्द रिकवर हो जाए। वेयर एज हेइन के अंदर हमें एनी सून कोई इंप्रूवमेंट देखने के लिए नहीं मिलेगा because उसका कोई ट्रीटमेंट हो ही नहीं रहा है, और तो और उसका जो हालत है वो नेक्स्ट एपिसोड में ही हमें और बिगड़ते हुए दिखेगी। वो जर्मनी में जब ह्योनवू के साथ घूम रही होगी, शायद कुछ टाइम के लिए दोनों एक दूसरे से अलग हुए होंगे कि हेइन को सडनली हेलुसिनेशन होने लगेंगे और वो हेलुसिनेट करके अपने एल्डर ब्रदर को देखेगी जिसकी डेथ बहुत साल पहले हो गई थी। इसके बाद मुझे प्रीव्यू के हिसाब से ऐसा लग रहा है कि प्रॉब्ली हेइन फेंट हो जाएगी और ह्योनवू उसे ढूंढेगा और उसे एडमिट करेगा। ये सब जर्मनी में ही होने वाला है। बट यहाँ से जो सैडनेस स्टार्ट होने वाली है उसका एंड यहाँ नहीं होने वाला है। इनफैक्ट सैडनेस बढ़ जाएगी हेइन के घर के वजह से। यस गाइस, ह्योनवू और हेइन के घर में कुछ तो ऐसा होने वाला है जिसकी वजह से दोनों के रिलेशन में वापस से प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी। प्रीव्यू के हिसाब से ह्योनवू और हेइन के एब्सेंस में ह्योनवू का जो लॉकर है, उसका पर्सनल लॉकर, वो कोई ब्रेक करेगा। प्रॉब्ली उसके लॉकर के अंदर जो पेपर है या तो कोई उसे स्टील करेगा या तो उसके अंदर के पेपर निकाल के बाहर फैला देगा। और उस लॉकर के अंदर कौन से पेपर है ये हमें अच्छे से पता है। उसके और हेइन के डिवोर्स के पेपर है जो उसने प्रिपेयर किया था, वो उसने वहां रखा था। तो यस गाइस, जब उसका लॉकर ब्रेक होगा हेइन के घर वाले वो पेपर देख लेंगे, उसके डिवोर्स के पेपर देख लेंगे। तो इस तरीके से ह्योनवू और हेइन के रिलेशन में वापस से प्रॉब्लम क्रिएट होना स्टार्ट हो जाएगी। और ये लॉकर ब्रेक किसने किया होगा ये बात हमें अच्छे से पता है, उन ने किया है। तो ये सारी सैड चीज़ होने वाली है अपकमिंग एपिसोड में। उसके अलावा एक और ही चीज़ मुझे देखने के लिए मिली है प्रीव्यू में जो मुझे लगता है कि थोड़ा फन वे में होगा, वो ये है कि हमें अच्छे से याद है एपिसोड नंबर फोर्थ में हेइन का जो वीडियो रिकॉर्ड होके वायरल हुआ था, उसके वजह से योंगदोरी जो है वो एक फेवरेट टूरिस्ट स्पॉट बन जाएगी लोगों के लिए और योंगदोरी को हम बोल सकते हैं थोड़ी फेमस जगह बन जाएगी thanks to हेइन।